नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
एक महिला ने अपनी मां की लाश को छह महीने तक अपने बेडरूम में छिपाए रखा। इसका राज भी बड़े ही आश्चर्यजनक तरीके से खुला। अमेरिका की रहने वाली इस महिला पर आरोप है कि मां की मौत के बाद उसने किसी को बताया नहीं और ऐसा करते करते छह महीने बीत गए। आखिरकार जब इसका खुलासा हुआ तो यह कारण भी सामने आया कि महिला ने ऐसा क्यों किया। दरअसल यह घटना अमेरिका के न्यूहैम्पशायर की है। रिपोर्ट के मुताबिक इस महिला का नाम किम्बर्ले हेलर है। इस महिला ने अपनी मां की मौत के बाद उनकी डेड बॉडी अपने घर पर ही अंदर करीब छह महीने तक संजोए रखी। यह कोई मानसिक बीमारी या उनका अपनी मां के लिए प्यार नहीं था, बल्कि इसमें उसका पैसों के प्रति लालच था। इतना ही नहीं, उसने अपनी मां की लाश घर में ही छिपाए रखा और किसी को भी अंदर नहीं आने देती थी। रिपोर्ट के मुताबिक उसने अपनी मां का अंतिम संस्कार नहीं किया और घर में ही उनकी सड़ती हुई लाश के साथ जमी रही। बेडफोर्ड पुलिस विभाग के मुताबिक हेलर की मां की मौत मई में हो गई थी और उन्होंने 18 नवंबर को हेलर को इस मामले में गिरफ्तार किया। उसने खुद बताया कि महिला की मौत प्राकृतिक कारणों से हुई थी, लेकिन उनसे जुड़े हुए आर्थिक फायदे लेने के लिए बेटी ने उनकी मौत की बात सार्वजनिक नहीं की। उनकी मां के नाम कुछ पेंशन मिलती थी, साथ ही मां की सोसाइटी सिक्योरिटी पेमेंट उनकी मौत के बाद भी लगातार दी जा रही थी, जिसका इस्तेमाल उनकी बेटी कर रही थी। फिलहाल बेटी पर अब मामला दर्ज किया गया है। यह भी बताया गया है कि इसका पता तब चला जब पड़ोसियों को शक हुआ और उन लोगों ने मिलकर पुलिस को सूचना दे दी।
पहुंचाते रहे खबरें हम आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।